हेलो एवरीवन, हाथ पैर की टैनिंग और झुर्रियाँ को हटाने के लिए आज एक बहुत ही बेहतरीन रेमेडी शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड, हम सभी की चाहत होती है कि हमारे चेहरे के साथ साथ हमारे हाथ पैर भी खूबसूरत हो, पर टाइम की कमी की वजह से हम ध्यान ही नहीं दे पाते हैं, जिसके वजह से हाथ पैर बिल्कुल काला पड़ जाता है। फेस की केयर तो हम सभी कर लेते हैं, पर हाथ और पैर को भूल जाते हैं, जिसके वजह से काला पड़ जाता है, बहुत सारा झुर्रियाँ देखने को मिलता है। तो इस समस्या से बचने के लिए आप इस रेमेडी को हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर लगाइए। आपके हाथ और पैर पे जितना भी टैनिंग है, फेस पे टैनिंग है, आसानी से रिमूव हो जाएगा। इस रेमेडी को आप फेस पे भी लगा सकते हैं, लेकिन कुछ अलग तरीके से बनाना है। वीडियो में आप लोग को पूरी जानकारी मिलने वाली है, स्किप मत करिएगा। इस रेमेडी को तैयार करने के लिए आपको ले लेना है एक चम्मच चावल का आटा, जो कि स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज पाया जाता है। दूसरी चीज़ आपको ले लेना है एक चम्मच खट्टी दही। दही थोड़ा खट्टा रहेगा तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा फ्रेंड। तो एक चम्मच चावल का आटा ले लेना है और एक चम्मच ही आपको खट्टी दही, दोनों को मिक्स कर लेना है। तीसरी चीज़ आपको ले लेना है आधा नींबू का रस, मतलब आधा नींबू ले लीजिए, उसके अंदर जितना भी रस है आप सारा डाल दीजिए। अभी मैं आप लोग को लाइव रिजल्ट दिखाऊंगी अपने हाथों पर लगाकर, इतना अमेजिंग रिजल्ट मिलता है फ्रेंड। चाहे आपका हाथ पैर कितना भी काला हो गया हो, टैन हो गया हो, हाथ और पैर पे झुर्रियाँ की प्रॉब्लम इस टाइम काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है, तो इस रेमेडी को जब आप हफ्ते में दो तीन बार लगाएंगे तो इस समस्या से आप बच सकते हैं, पर सही तरीके से जब लगाएंगे तभी आपको रिजल्ट मिलेगा। चौथी चीज़ आपको ले लेना है एक चम्मच भर के एलोवेरा जेल। यहाँ पर मैं मार्केट वाला ले रही हूँ, आप फ्रेश एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं। इस रेमेडी को आप फेस पे भी लगा सकते हैं, लेकिन थोड़ा अलग तरीके से बनाना पड़ेगा फेस पे लगाने के लिए, ठीक है। अगर आपके स्किन को नींबू का रस नहीं सूट करता है तो आप लोग स्किप कर सकते हैं, मतलब फेस पे लगा रहे हैं तो नींबू का रस आप लोग मत डालिएगा। आपके स्किन को सूट करता है तो आप लोग दो तीन बूंद नींबू का रस डाल सकते हैं। पर हाथ और पैर के मैल को साफ करना चाहते हैं, टैनिंग को हटाना चाहते हैं तो आपको आधा नींबू का रस इसमें डालना पड़ेगा, मतलब एक चम्मच नींबू का रस आप इसमें डाल दीजिए। अब लास्ट में इसमें ऐड कर देना है एक चम्मच भर के कॉफ़ी पाउडर, जो कि स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज पाया जाता है इसमें। इसमें पाया जाता है कैफीन, जो कि स्किन को लाइटन ब्राइटन करता है, साथ में झुर्रियाँ की प्रॉब्लम को भी दूर करता है। और जो चावल का आटा था वो भी स्किन को टाइट करता है। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स आपको एक मिनट के लिए करना है ताकि जो कॉफ़ी का दाना है इसमें घुल जाए। तो अभी मैं अपने हाथों पे लगा करके आप लोग को लाइव रिजल्ट दिखाऊंगी कि कितना अमेजिंग रिजल्ट मुझे मिला है। फ्रेंड, आप लोग से हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आपका हाथ और पैर पूरी तरह से काला हो गया है, डल हो गया है, तो इस रेमेडी को आप हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर लगाइए। दो तीन बार में ही आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। जितना भी मैल होगा, टैनिंग होगा, आसानी से रिमूव हो जाएगा। इस रेमेडी को लगाने से फेशियल हेयर भी बहुत आसानी से रिमूव हो जाता है, मतलब अमेजिंग रिजल्ट देता है। जितना भी मैं इसका तारीफ़ करूं फ्रेंड उतना कम है। तो अभी मैं इस तरीके से सिर्फ एक हाथ पे लगा कर दिखा रही हूँ, क्योंकि आप लोग को रिजल्ट भी दिखाना है। दोनों हाथ पे लगा दूंगी तो फिर पता नहीं चल पाएगा, तो सिर्फ आप लोग को रिजल्ट दिखाने के लिए एक हाथ पे लगा रही हूँ। हफ्ते में इसे मैं दो से तीन बार ज़रूर अपने हाथ पैर पे लगाती हूँ। पूरे हाथ पे लगाने के बाद जो आधा नींबू कटा था उसे लेकर के आपको मसाज करना है, मतलब उसके अंदर थोड़ा सा रस है उसी से लेकर के आपको मसाज करना है। इस टाइम winter में स्किन का काला पड़ना आम समस्या है। धूप नहीं होता है पर स्किन को टैन कर देता है। हम थोड़े देर के लिए धूप में जाते हैं तो पूरी तरह से स्किन काला पड़ जाता है, झुर्रियाँ की प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो इस रेमेडी को आप फुल बॉडी पर यूज कर सकते हैं। इस तरीके से आपको नींबू लेकर मसाज कर लेना है। अगर आप इसमें आधा चम्मच टमाटर का रस डाल देते हैं तो और अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। नींबू में भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, जो कि काले दाग धब्बे को हटाने में मदद करता है, टैनिंग को साफ करता है, साथ में स्किन को लाइटन ब्राइटन करता है। तो अगर आपके स्किन को नींबू का रस नहीं सूट करता है तो आप लोग इसे स्किप भी कर सकते हैं, पर हाथ और पैर पे लगाने पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। फेस पे मत आप लोग लगाइएगा अगर आपके स्किन को नहीं सूट करता है तो। तो फ्रेंड इस तरीके से लगा करके आपको दो से तीन मिनट के लिए मसाज करना है। उसके बाद से इसे आपको पंद्रह मिनट के लिए ऐसे छोड़ देना है। आपके पास टाइम नहीं है तभी इस रेमेडी को आपको छोड़ना पड़ेगा, मतलब कि पंद्रह मिनट इसे आप जब छोड़ेंगे तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, इंस्टेंट रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा इसे जब आप पंद्रह मिनट लगा करके इस तरीके से छोड़ देंगे तो। दिन भर धूल मिट्टी प्रदूषण के कारण हाथ और पैर पर डेड सेल्स की परत जम जाती है, जिसके वजह से हाथ और पैर काला हो जाता है। और winter में तो स्किन का काला पड़ना आम समस्या है, तो इसे आप बच सकते हैं। कुछ घरेलू रेमेडीज है जिसे लगा करके आप इस समस्या से बच सकते हैं। तो फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं कि मसाज मैं किस तरीके से कर रही हूँ। इसे लगाकर मैं दस मिनट के लिए छोड़ दी थी। पूरी तरह से ड्राई आपको नहीं करना है। इस टाइम winter है, winter में कुछ भी हम अपने हाथ और पैर पे लगाते हैं या तो फेस पे लगाते हैं तो सूखता नहीं है। मसाज करने से क्या होगा कि जितना भी टैनिंग होगा, मैल होगा, जब आप इस तरीके से मसाज करेंगे तो आसानी से रिमूव हो जाएगा। एक एक स्टेप आप लोग को बताती हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे कोई भी रेमेडी को लेकर के। आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत करती हूँ, तो प्लीज़ ऐसा आप लोग ना करें, वीडियो को लाइक आप लोग ज़रूर करें। अभी मैं अपने हाथों को धुल करके भी आप लोग को दिखाऊंगी, मतलब अमेजिंग रिजल्ट मिलता है। जब मुझे लगता है कि हाथ और पैर काला हो गया है तो इस रेमेडी को हफ्ते में दो तीन बार लगा लेती हूँ, पूरी तरह से मैल उतार देता है। रिजल्ट आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड। अभी मैं हाथ धुल करके आई हूँ, जिस हाथ पे मैं लगाई थी उसका स्किन देख सकते हैं और जिस हाथ पे नहीं लगाई थी उसका स्किन, मतलब कि रिजल्ट आप लोग के सामने है। मैं आप लोग के साथ कोई भी रेमेडी शेयर करती हूँ, पहले खुद पे यूज करके देखती हूँ, तभी आप लोग के लिए वीडियो बनाती हूँ। तो प्लीज़ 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 वीडियो को एक लाइक आप लोग ज़रूर कर दीजिए। अभी आप लोग देख सकते हैं स्किन कितना ज़्यादा फेयर हो गया है। अब लास्ट में आपको एक काम और करना है, इस तरीके से हाथ को धुलने के बाद, मतलब आप अपने हाथ और पैर पे भी लगा रहे हैं तो इस तरीके से धुलने के बाद थोड़ा सा कोकोनट ऑयल लीजिए, उसके बाद से अच्छे से मसाज कर लीजिए। मतलब स्किन को ऐसे आपको नहीं छोड़ना है, थोड़ा सा कोकोनट ऑयल लेकर के मसाज करके छोड़ दीजिए। इतना अच्छा रिजल्ट मिलता है फ्रेंड, हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ, आप लोग खुद रिजल्ट देख सकते हैं। मतलब जिस हाथ पे मैं लगाई थी वहाँ का स्किन आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा फेयर हो गया है। जितना भी मैल था, टैनिंग था, आसानी से रिमूव हो गया है। तो फ्रेंड आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। फ्रेंड आगे आप लोग को किस टॉपिक पे वीडियो देखना है वो भी कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइए। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।